अमजद का ट्रैक रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं था, लेकिन थिएटर में उनकी अच्छी खासी ख्याति बन चुकी थी। उनसे दाढ़ी बढ़ाकर आने के लिए कहा गया। रोल में गहराई से जाने के लिए उन्होंने जया भादुरी के पिता तरुण भादुरी द्वारा चंबल के डाकुओं पर लिखी किताब अभिशप्त चंबल पढ़ी। Sholay फिल्म में हर अभिनेता दूसरे अभिनेता का रोल करना चाहता था। स्क्रिप्ट को कागज पर उतारना जावेद का काम था, लेकिन उनकी राइटिंग इतनी खराब थी कि उसको पढ़ा ही नहीं जा सकता था। वो उर्दू में लिखते थे, जिसका हिंदी अनुवाद करते थे उनके असिस्टेंट खलिश। इसके बाद उनके एक दूसरे असिस्टेंट अमरजीत उसका एक लाइन में अंग्रेजी में सारांश लिखा करते थे। gabbar की भाषा अवधी मिश्रित खड़ी बोली थी। उसके शब्दों के चुनाव में रूखापन था। लेखक ये बताना चाहते थे कि gabbar के सिर पर पचास हजार रुपए का इनाम था, लेकिन gabbar की अकड़ इतनी थी कि उसने अपने एक चमचे के जरिए ये तथ्य दर्शकों तक पहुंचाया। gabbar का डायलॉग था, अरे ओ सांभा, कितना इनाम रखे है सरकार हम पर, पूरे पचास हजार। सुना, पूरे पचास हजार। अनुपमा चोपड़ा लिखती हैं कि gabbar का रोल इतना ताकतवर था कि जब अमिताभ ने स्क्रिप्ट सुनी तो वो gabbar का रोल करना चाहते थे। SanjeevKumar की भी यही राय थी। स्क्रिप्ट ने इतना अच्छा रूप लिया कि हर अभिनेता दूसरे अभिनेता का रोल करना चाहता था। Dharmendra thakur के रोल से इतने प्रभावित हुए कि वो ये रोल खुद करना चाहते थे। असरानी को जेलर के रोल के लिए चुना गया। जावेद ने उन्हें इस रोल की बारीकियां समझाईं। सलीम जावेद ने इस फिल्म में डाकुओं की पूरी इमेज ही बदलकर रख दी। इससे पहले फिल्मों के डाकू मां भवानी की पूजा करते थे, धोती और बड़ी-बड़ी पगड़ियां पहनते थे और माथे पर चार इंच का टीका लगाते थे। सलीम जावेद ने gabbar को सेना की वर्दी पहने हुए दिखाया। वीरू और जय गंदी जीन्स पहने हुए दिखाई दिए। दक्षिण भारत में हुई Sholay की शूटिंग। रमेश सिप्पी को चंबल के बीहड़ नहीं पसंद थे। उन्हें एक ऐसी जगह की तलाश थी जहां thakur के घर से पूरा गांव दिखाई दे। रमेश ने इसकी जिम्मेदारी आर्ट डायरेक्टर राम येडेकर पर छोड़ी। इससे पहले किसी भी डाकुओं पर आधारित फिल्म की शूटिंग दक्षिण में नहीं की गई थी। लोकेशन की तलाश में येडेकर अपनी कार से दक्षिण के लिए निकले। बहुत मशक्कत के बाद उन्होंने बंगलौर से एक घंटे की दूरी पर Sholay की शूटिंग के लिए रामनगरम का चुनाव किया। संगीत निर्देशक के रूप में रमेश सिप्पी ने आर डी बर्मन को चुना। पंचम ने पहले गानों की धुन बनाई, उसके बाद आनंद बख्शी ने फिल्म के गीत लिखे।
इस फिल्म के सभी बड़े कलाकारों को बेंगलोर के अशोका होटल में ठहराया गया था। हर स्टार को एक स्वीट और कार दी गई थी। कुछ सालों पहले ही बॉम्बे टू गोवा की शूटिंग के दौरान AmitabhBachchan को दो स्टार होटल में ठहराया गया था। शूटिंग की लोकेशन होटल से एक घंटे दूर थी। सबसे पहले सुबह छह बजे रमेश और सिनेमेटोग्राफर दिवेचा शूटिंग के लिए रवाना होते थे। करीब 150 लोग रोज बैंगलोर से रामनगरम जाया करते थे। चूंकि SanjeevKumar देर से सोकर उठते थे, इसलिए उनकी शूटिंग शाम को रखी जाती थी। फिल्म के सेट पर करीब रोज 200 लोगों का खाना बनाया जाता था।